दियर फ्रेंड्स असलामलेकूम कैसे हैं उम्मीदेखेरेट से होंगे आज मंडे 29 मैं 2023 डेट है और आज एक टेस्ट कनेक्ट किया गया मेंस्पल आफिसर का बहुत ही इजी टेस्ट है देखते हैं आपको इजी लगता है यां डिफिकल्ट शुरू करते हैं कोशिन नमबर वन से कोशिन नमबर वन आए डॉन्ट रिली वांट तो गो बिसाइड्स इस तू लेट नाओ यहां बिसाइट्स क्या है यह कनेक्टर है और इसलिए इसको कनेक्टर्स जो होते हैं वो कंजंक्शन केलाते हैं तो आप्शन सी इस करेक्ट कोशिन नमबर टू दीज फिगर्स बोर्ड वेल डूनाट बोर्ड यहने के यहां वर्ब इस्तेमाल किया गया है तो इसका आप्शन डी होगा बोर्ड वेल फर दे कंट्रीज फ्यूचर इडेंटिफाइड अंडरलाइन वर्ड तो यहां सही आप्शन होगा वर्ब आप्शन डीज करेक्ट कोशिन नमबर थी यहां इस्तांचली एडवर्ब है आप्शन बी इस करेक्ट जैसे हम इस्तिमाल करते हैं तो वेरी एडवर्ब है और स्वीट अड्जेक्टिव है वर्ब को क्वालिफाइड करने के लिए एडवर्ब इस्तिमाल किया जाता है प्रपोजिशन को क्वालिफाइड करने के या भी एड़ वर्ब इस्तेमाल किया जाता है यहां प्रोटेस्टन्ट यह एक अड्जेक्टिव है इसको क्वालिफाइ करने के लिए हम एड़ वर्ब इस्तेमाल कर रहे हैं आप्शन भी इस करेक्ट question number four it is a small car yet it is surprisingly spacious यहां yet conjunction a option is correct question number five our defeat was expected but it is disappointing nevertheless so yeah nevertheless adverb इस्तेमाल किया गया है option c is correct adverb question number six अलताफ वास acquitted after will wind trial will wind का मक्स जे है के very fast तो इसका opposite क्या बनेगा very slow क्यूंके sentence के आकर में लिखा हुआ है choose the opposite of the underlined word so very slow option b is correct question number seven diurnal rotation of earth is regular choose the opposite of the underlined word the opposite of diurnal is nocturnal option is correct आप बेशक्ट चेट कीजिएगा his health degenerated quickly तो यहां option c मुझे correct लग रहा है लेकिन आप फिर भी देख लीजिएगा क्योंके यहां active हो सकता है opposite word तो इसलिए मैंने active टिक किया है लेकिन आप फिर भी चेक कीजिएगा question number nine they managed to leave without any of us realized यहां without में error है यहां error identify करनी है तो option c is correct question number 10 last but not the least I would like to thank all of you I would like to thank all of you इसमें तो कोई error नजर नहीं आ रही last but not the least the least नहीं होता but not least यह basically idiomatic expression है idiomatic expression में article का इस्तेमाल यहां नहीं होता article यहां improperly place किया गया है option b is correct यहीं error है question number 11 name the person who discovered Australia in 1606 captain James cook option D is correct a bus eat question number 12 a bus eats ruled over most of the Islamic world from 750 AD till 1158 AD option B is correct question number 13 battle of uhud was fought in 625 AD option B is correct question number 14 the making of Pakistan is written by तो यहां यह सारे options गलत दिये गए हैं यह basically book लिखा था केके अजीज़ खुरशीद कमाल अजीज़ यह CSS में recommended book है और यह book पाकिसान अफेर्स के लिए बहुत पसंद की जाती है और पढ़ी जाती है फ्रॉड पाकिस्तान और बहुत ही अच्छी book है आप CSS के पाकिसान अफेर्स के प्रिपरेशन के लिए आप references वहां से कोड़ कर सकते हैं तो यह book केके अजीज़ ने लिखी थी question number 15 river nile finally falls in which of the falling seas Mediterranean sea option B is correct और आपको दूसरी भी information दूमें कि यह वाहिद दर्या है दर्या नील जो नार्थ में फ्लो करता है आउट फ्लो नार्थ की तरफ करता है वैसे अगर आप river इंडस देखेंगे तो वो south की तरफ अक्सर rivers south की तरफ होते हैं या कोई और तरफ होता है लेकिन यह दुनिया का वाहिद रिवर है जो नार्थ की त फ्लो करता है तो आफ्शन बी इस करेक्ट मेडिटेरियन सी कोश्चन नमबर 17 अर्कमडीज वर्ग्ड आन लाफ फ्लोटिंग अफ द बोडिस मिलकुल इस पर काम उसने किया है और प्रिंसिपल अफ लीवर उस पर भी काम किया है तो दोनों सही हैं बोथ एंड बी आर करेक्ट आफ्शन दूच्ट आफ्शन वर ट्रेल बर्ड ट्रि जिस जाज़ जार इस फग जाट इस फाइमार मनोमिटर आफ्शन टी है इस फाइमार मनोमिटर आफ्शन दी जाफिग्स 500 19 व INF of aluminum option C is correct question number 20 the arranging of data in logical sequence is called sorting option D is correct question number 21 the world justice project rule of law index 2021 has ranked Pakistan out of 139 nations 130th option D is correct question number 22 on October 8 2021 the federal government issued a commemorative coin of rupees 72 mark 70th year of diplomatic relations with Germany option is correct question number 23 taxila was famous site of Gandhara art option B is correct question number 24 when did Vasco de Gama came to India and protein hundred ninety eight option B is correct question number 25 yeah I could have some homework data on my apko who was Vasco de Gama or or Kahaan se taluk rake tete on se mulk se ayate a question number 25 in seventeen hundred fifty seven Sarah Joe Dola was defeated by Robert Clive option B is correct question number 26 who among the following was the first Mughal Emperor to allow Britishers to establish trade links here of notion B is correct तो ये खत लिखा गया था जानगीर की तरफ से अपनी राया को तो आप ये बताएं कि ये खत कब लिखा गया उसका साल क्या है कोशन नमबर 27 बाबर लेड फाउंडेशन आफ मुगल इंपायर इन 1526 बाइ डिफीटिंग इबरहीम लूदी अब ये बताएं कि ये कौन सी वार थी और इसका नाम क्या है जो 1526 में लड़ी गई ये भी आपका होमक है कोशन नमबर 28 नाम को आपरेशन मुवमेंट वाज लांस्ट बाइ महतमा गांदी अप्शन बी इस करेक्ट अकार्डिंग टू डगमेंट अफ इंडिया एक्ट इन 1935 इंडिया हैड बिन डिवाइड एंटर 11 प्राविंस आप्शन भी इसक्रेक्ट यहां भी एक चोटा सा होमक बनता है कि इसी ही गवर्मेंट आफ इंडिया एक्ट 1935 की तहत इलेक्शन हुए थे 1937 में तो आप यह बताएं के कांग्रेस रूल जो बना था तो कांग्रेस ने कितने प्राविंसेज में अपनी हुकूमत बनाई थी इस इस यह ओमक पूस्ट नम्र थर्टी क्रेफ्स मिशन विजिटेट इंडिया इन 1932 आफ शन्सी इसक्रेक्ट वस्टेट नम्र थर्टी वन काईद आजम प्रेसंटेट इस फेमस पूंट इन 1929 आफ शन्सी इसक्रेक्ट यहां भी एक च्छटा सा होमक नहरू नैंटीन हंड्रेट फिफ्टी नाइं पॉस्ट नम्र थर्टी थ्री वुच एटम दस नाट हैव अन्यू ट्राम सिदी बात है और इसको मार्श गेस भी कहा जाता है मिठेन भी कहा जाता है च्छ फोर भी कहते हैं इसको आफ्शन इसको आफ्शन इसक्रेक्ट नम्र थर्टी फाइव रिकार्डिंग अफ ब्रेन वेवस फ्राम आउटर सर्फेस अफ हेड इसकाल EEG option D is correct number 36 1 million cycle per second is called 1 million cycle per second is called megahertz अगर आप यह कहें के one cycle per second is called Hertz question number 37 which is the first farmer US president to face criminal charges Donald Trump अब यह बताएं के Donald Trump का कौन सा नमबर था प्रेजिडेंट का question number 38 Queen Elizabeth 2 died at the age of 96 option D is correct अब यहां अब यह बताएं के कौन सी डेट पे डेट हुआ था Queen Elizabeth 2 का question number 39 who is the current prime minister of UK Rishi Sunak option A is correct Rishi Sunak Rishi Sunak से पहले Liz Trust थी जो एक महीना डेड महीना चली उस से पहले कौन था यह बताएं question number 40 which country has the highest labor force China option B is correct लेकिन आप यह चेक कर लीजिएगा यह मुझे confirm नहीं है question number 41 which country has the largest reserves of oil Russia option C is correct question number 42 which tennis star was deported from Australia after his unvaccinated status option B is correct Novak Djokovic option B is correct question number 43 which province of Pakistan signed a sister province agreement with the US of California to promote trade educational and cultural relations Punjab option B is correct question number 44 the United Nations Population Fund UNFPA says population is growing in Pakistan at an average annual rate of 1.9 percent question number 45 the headquarter of Association of South East Asian nations is in Jakarta option B is correct अब आपका यह हूमक है यहां के how many are there members of SCN SCN के कितने members है और उनकी क्या नाम है question number 46 the first and only Pakistani woman to have submitted Mount Everest successfully Samina Beg option C is correct question number 47 the battle of Yarmouk was fought between Muslims and Romans option is correct question number 48 the seat of memory in the human brain is located in cerebrum option B is correct question number 49 what is the name of ocean that lies between Europe and United States of America Atlantic Ocean North Atlantic Ocean option is correct question number 50 what height is known as a death zone where oxygen is insufficient for human life at thousand meters you